मत बोलो तुम।
मर्जी।
marvi साहिबा, आप
तेरे जिस्म में है क्या? तेरे जिस्म में है क्या? उस पर मर्जी चलाता कौन है?
marvi साहिबा, मार
वाह, शॉकिंग। ये तो मैंने आपको छोटा क्लिप दिखाया है, मैं आपको फुल क्लिप बाद में दिखाऊंगा। मैं चाह रहा था कि ये स्टोरी मैं कवर करूं सुबह, लेकिन मुझे इसका बैकग्राउंड नहीं पता था। तो बैकग्राउंड कुछ इस तरह से है, ये जो भाई साहब जिन्होंने गाली दी है खातून को, यानी कि लेडी को, वो है marvi sarmad. Khalil ur-Rehman versus marvi sarmad, यही टॉप ट्रेंड है इस वक्त सोशल मीडिया पर, ट्विटर और फेसबुक पर। तो khalil ur-Rehman साहब को बुलाया गया एज ए गेस्ट और marvi sarmad को भी एज ए गेस्ट। एक नेशनल टीवी है नियो चैनल, उस पर आठ बजे का प्राइम टाइम शो था और उसमें औरत आज़ादी मार्च के ऊपर बात करनी थी, क्योंकि आठ मार्च को औरत आज़ादी मार्च होता है Pakistan में। I don't know why, उसके बारे में मैं बाद में बात करता हूँ। तो उसके ऊपर जब बात हो रही थी तो एक जुमला है, यानी कि सेंटेंस, mera jism meri marzi. लास्ट ईयर जब आज़ादी मार्च हुआ था तो ये जुमला सुप्रीम कोर्ट की तरफ से बैन कर दिया गया था, क्योंकि ये पूरा सेंटेंस जो है हमारे नॉर्म्स के ख़िलाफ़ है, कल्चर के ख़िलाफ़ है, क्योंकि मुस्लिम कंट्री है तो हमारी शरीयत के ख़िलाफ़ भी है। तो mera jism meri marzi marvi sarmad बार बार रिपीट कर रही थी और khalil ur-Rehman साहब उनको चुप कराने की कोशिश कर रहे थे कि आप ये जुमला ना कहिए, कोर्ट की तरफ से बैन किया गया है और जब आप इस तरह की बात करते हैं तो मेरे जिस्म में कपकपी आ जाती है। वो पहले बहुत पोलाइट थे। मैंने पूरा शो देखा, लेकिन मैं आपको पूरा नहीं दिखा सकता कॉपीराइट की वजह से, लेकिन मैं आपको कुछ क्लिप आपको दिखाऊंगा ज़रूर। लेकिन वो मानने को तैयार ही नहीं, क्योंकि औरतों के हुकूक की वो अलमबरदार हैं भाई, उन्होंने झंडा उठाया भाई औरतों की। अगर आप marvi sarmad को जानते हो तो आपको पता है वो किस किस्म की खातून है, आ, लेकिन अगर नहीं जानते हो तो आप उनका ट्विटर अकाउंट देख लो, गाली गलौज से भरा हुआ है, वो ना मर्दों को छोड़ती है ना औरतों को। तो marvi sarmad के बारे में भी लोगों के अच्छे ख़यालात नहीं हैं। एनीवेज, आपस में बहस हुई, khalil ur-Rehman साहब थोड़ा गुस्सा हो गए, khalil ur-Rehman साहब को शटअप खा गया marvi sarmad की तरफ से, और khalil ur-Rehman साहब ने बोला मुझे शटअप बोला। फिर उसके बाद उल्लू की भट्टी और मिर्च और पता नहीं क्या क्या शुरू हो गया। आइए देखिए।
मत बोलो तुम।
मर्जी।
marvi साहिबा, आप
तेरे जिस्म में है क्या? तेरे जिस्म में है क्या? उस पर मर्जी चलाता कौन है?
marvi साहिबा, मार marvi साहिबा please Please please, आप अपने आप अपनी बारी पे बात करेंगी।
हाँ? Who the hell are you? अपना जिस्म देखो जाके।
मेरी मर्जी।
marvi साहिबा please
Don't, don't, don't talk in between the
इनको समझाएं,
please
lines.
इनको समझाएं, ऐसी बातें न करें।
प्लीज डेकोरम का ख्याल रखिए।
तेरा जिस्म है क्या बीबी?
इनको बोलने दें, बोलने दें इनको।
थूकता नहीं है कोई उसके जिस्म, आपके
मारवी साहिबा,
मेरा है और मेरी मर्जी है।
जिस्म पर। बेहया औरत के जिस्म पर कोई थूकता नहीं है।
मारवी साहिबा प्लीज, मैं, मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगी मारवी साहिबा,
औरतों पे तुम्हारी मर्जी नहीं चलेगी।
घटिया औरत।
मारवी साहिबा अपनी बारी पे, मैं आपके पास
औरत का जिस्म औरत की मर्जी।
Don't talk bloody no nonsense, you know.
वापस आऊंगी।
और शराब
You bloody shut up, bitch.
no please देखें, ये Please please इस फोरम पे इस तरह, इस तरह से नहीं, हम, हम देखें बहुत तहजीब से बात कर रहे हैं।
You shut up. उल्लू की पट्टी,
मारवी साहिबा
ये हाल है।
बदतमीज औरत, अमेरिका में तहकीक कर रही है, बेहयाई की तहकीक कर रही है तू।
अपने, अपनी बारी पे, मारवी साहिबा आप, आप
तेरी ऐसी की तैसी, तू
पहले तमीज की तकरीर,
मारवी साहिबा आप
बदतमीजी न करो।
चलें,
मैंने आपसे रिक्वेस्ट की, बकवास न कीजिएगा बीच में।
मेरा जिस्म मेरी मर्जी,
चले खलील साहब,
तेरा जिस्म है क्या? थूकता नहीं कोई मर्द उसके ऊपर।
खलील साहब,
शक्ल देख अपनी जाके।
मेरी मर्जी।
खलील साहब देखें आप, आप मैंने आपसे सवाल किया, आप बात कीजिए।
मैंने आपसे रिक्वेस्ट की, बस सब एहतराम कहा, सलाम किया और अर्ज की कि मैंने आपकी बातें पूरे गौर से सुनी, मेरी मेरी एक बात सुनी आपने, मैंने बड़े
तमीज की इस और गाली निकालता इस शख्स ने मुझे। आयशा, इस शख्स ने गाली दी है अभी और ये मुझे तमीज की तकरीर कर रहा है।
और शट अप,
चलिए मारवी साहिबा आप मेरी रिक्वेस्ट, मेरी रिक्वेस्ट मानिए प्लीज, अपनी बारी पे बात कीजिए
You shut up,
किस घटिया औरत को लिया आपने
बस।
idiot.
मेरे साथ पैनल में।
जी जी खलील साहब, गुफ्तगू जारी
आप इनको
इनको चुप कराइए,
रखिए।
बात करने दें, मोहतरमा बात करने दें इनको।
मैं बात करता हूं। हाँ।
जी।
आप अपनी बात पूरी करें, ठीक है, करें आप बात।
मेरा मुल्क दुनिया के तरक्की पजीर ममालिक की निचली सतह पर है।
हम्म
मेरे यहां इतने मसाइल हैं जो रिजॉल्व नहीं हो पा रहे for the last 72 years. काश ये औरतें निकलती, कुरान हाथ में लेती और कहती, हम कलमा पढ़ के कहती हैं कि आज के बाद मर्द जो कमा के लाएगा उसमें गुजारा कर लेंगे।
हम्म
खुदा की कसम हम इनके कदमों में आंखें बिछाते हैं। ये बाहर निकलती अपने, देखिए तारीख गवाह है, औरतों ने मर्दों के हौसले बुलंद किए और उन्होंने फतूहात हासिल की।
हम्म हम्म।
वो मैदान हो वो जंग हो। आप बाहर निकलती, अपने बच्चों को अपने बच्चों को उभारती कि उठो इजादात करो।
हो, है ना ख़तरनाक? बिल्कुल भाई, नेशनल टेलीविज़न पे दो पढ़े लिखे लोग, एक औरतों के हुकूक की बात करती है और एक मर्दों के हुकूक की बात करता है। मुझे उसके पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा अग्रीमेंट है khalil ur rehman के, जो मर्दों के हुकूक के बारे में बात करता है। लेकिन ये वाला क्लिप देखकर मेरे तन बदन में आग लग गई, शर्मिंदगी हुई, एम्बेरसमेंट हुई। एक तो आप पाकिस्तानी, दूसरे मुसलमान, इस्लामिक तालीमात जो आपको दी गई है उससे बिल्कुल लापरवाह हो आप। आपको पता ही नहीं है कि इस्लामिक तालीमात में औरत की इज़्ज़त करना किस तरह से सिखाया गया है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम औरतों की इतनी इज़्ज़त करते थे, जब उनकी बीवी या बेटी उनके सामने आती थी खड़े हो जाते थे रिस्पेक्ट में, इतनी इज़्ज़त करते थे, ऊंची आवाज़ में उनके सामने बात नहीं करते थे। मगर ये दोनों हजरात कर क्या रहे हैं भाई?
हो, और ये लोग मर्दों के और औरतों के हकूक़ की बात करते हैं। ये लोग क्या हकूक़ दिलाएंगे जब एक दूसरे की इज्जत ही नहीं करते? तो khalil ur-Rehman ने जो किया, इंतहाई नामुनासिब रवैया, गलत, बिल्कुल भी एंडोर्स नहीं किया जा सकता। बहुत से लोग कर रहे हैं कि हाँ भाई सही चित्रोल की, वो ही लोग कर रहे हैं जिनको marvi sarmad नहीं पसंद, क्योंकि marvi sarmad की अपनी ज़बान में बहुत घटिया लैंग्वेज इस्तेमाल करते हैं भाई, वो बहुत ज़्यादा तोबा तोबा करना पड़ता है, क्योंकि वो समझते हैं कि वो किसी पे भी चढ़ाई कर सकती है। लेकिन marvi sarmad ने जब शटअप कहा, हालांकि शटअप इतना ख़राब वर्ड नहीं है, आजकल एक किस्म का नॉर्मल या कॉमन वर्ड ही है, उसके ऊपर गुस्सा हो गए तो मेरे ख्याल में शटअप कह के खुद भी साइड पे हो जाते, अपनी बात कहते रहते। लेकिन भाई वो पता नहीं किसकी भड़ास निकाल दी उसने marvi sarmad पर, और गलत है, जो भी है गलत है। अब टीवी एंकर जो marvi sarmad की फेवर में है ज़्यादातर, क्योंकि marvi sarmad मीडिया पर्सनालिटी है तो साथ तो देना पड़ता है, तो ठीक ठाक चढ़ाई हुई भी है khalil ur-Rehman के ऊपर, और तरह तरह की बातें की जा रही हैं, चीखा चिल्लाया जा रहा है, और अर्नब गोस्वामी बने हुए भाई सारे। अभी आप पाकिस्तानी चैनल देखो तो khalil ur-Rehman पे सबने चढ़ाई की हुई है। तो मैं ये समझता हूँ कि ये मीडिया एंकर का तो हक ही नहीं, इस बात को ना उछालो, ना इसको रिपीट मोड पे लगाओ, ना इसको शेयर करो, ना इसको दिखाओ। भाई मैं भी तो दिखा रहा हूँ यार, एक चलिए दिखाना पड़ेगा आपको समझाने के लिए। लेकिन अभी khalil ur-Rehman के ऊपर पाबंदी की बात की जा रही है, इनके ऊपर पाबंदी की बात की जा रही है कि इनको आइंदा मीडिया पर ना लाया जाए क्योंकि वो इस तरह की बातें करते हैं। मैं ये समझता हूँ कि यहाँ पर पाकिस्तानी जो पेमरा है, जो पाबंदियाँ लगवाता है, जो पॉलिसी क्रिएटर है, कोई भी कंटेंट लाइव किया जाए या पब्लिसाइज किया जाए उसका वो तय करता है। अगर पेमरा khalil ur-Rehman पे पाबंदी लगाता है तो khalil ur-Rehman के साथ साथ marvi sarmad पे भी पाबंदी लगनी चाहिए, क्योंकि वो वो जुमला यूज़ कर रही थी जो पाकिस्तान के सुप्रीम कोर्ट से मना है इस्तेमाल करना on the mainstream media channels और किसी भी पब्लिकेशन में। तो गलती तो दोनों तरफ की है, तो पाबंदी दोनों पे होनी चाहिए, लेकिन marvi sarmad के साथ मीडिया ज़्यादा है इस वक्त, तो khalil ur-Rehman के ऊपर ज़्यादा बौछार हो रही है। अब बताता हूँ मैं आपको aurat march. aurat march असल में है क्या? औरतों के हुकूक की बात की जाती है, उनके राइट्स की। 8 मार्च को उनका दिन मनाया जाता है Pakistan में। पिछले साल भी मनाया था, मैंने उस पर भी वीडियो किया था। तो aurat march में औरत के हुकूक के अलावा हर काम होता है, हर किसी चीज़ की डिमांड होती है। ऐसे ऐसे पोस्टर्स बनाए गए थे लास्ट ईयर के, ले देखो मैंने अपनी टांगें खोल दी हैं, आओ आके देखो, ये देखो मैंने कपड़े उतार दिए हैं, आओ आके देखो, mera jism meri marzi, ये वहीं से निकला था।
और बहुत सी ऐसी ऐसी वाहियात और हमारी जो कल्चरल वैल्यूज़ हैं, हमारी सोसाइटी के जो नॉर्म्स हैं, उसके कम्प्लीटली अगेंस्ट हैं। हाँ, वेस्ट में आप नंगे रहो, कुछ भी करो, लेकिन हम लोगों के सर्टेन लिमिट्स हैं। आप मुसलमान होने के नाते भी और एक एशियन माइंडसेट होने के नाते भी हम लोगों के कुछ लिमिट्स हैं, कायदे हैं, ज़वाबित हैं, रिवायात हैं, और उससे हट के अगर बात करोगे तो भाई यही होगा। तो आठ तारीख को होना है वो, और अभी से ही वो mera jism meri marzi का स्लोगन चल रहा है, होर्डिंग्स बनाए जा रहे हैं, बिल बोर्ड बनाए जा रहे हैं, वॉल चॉकिंग की जा रही है, जिसके ऊपर ये बहस चल रही थी और बहुत हीटअप हो गया है मामला। अब aurat march तो होगा आठ तारीख को, मैं उसको कवर करूँगा। मैं देखता हूँ इस दफ़ा के aurat march में वाकई औरतों के हुकूक पे बात होगी, जो असल में पिसी हुई औरत है, जो असल में तंगी है, असल में वो औरत जिसको हरास किया जाता है पब्लिकली, वर्क प्लेस पर, घर में, सास के साथ। यस, उसकी बात की जाती है? नहीं। ये जितनी भी वुमेन्स राइट की बातें की जाती हैं ये वही हैं जो रजे हुए हैं। रजे का मतलब ये होता है कि दे ऑलरेडी उन्होंने मज़े किए हुए हैं, अब वो फ्रस्ट्रेटेड हैं अपनी लाइफ से और निकल आते हैं झंडे लेके। तो बेचारी जो पिसी हुई औरतें हैं उनके बारे में कोई बात नहीं की जाती। तो एनीवेज ये बहुत बड़ा ड्रामा पाकिस्तान में भी चल रहा है, अभी दो दिन चलेगा, बात कहाँ तक जाएगी I don't know, मगर khalil ur-Rehman को मैं कभी भी इंडोर्स नहीं करूँगा कम अज़ कम इस मामले पे। But I like him to be honest, बहुत अच्छा बंदा है, पढ़ा लिखा इंसान है और अच्छी बातें करता है। That's it guys. अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए फ्रेंड फैमिली के साथ। अपना बहुत ख्याल रखिएगा, स्टे सेफ, खुश रहें। अस्सलाम वालेकुम। If you have not already subscribed to my channel, then please subscribe now and don't forget to press the bell button for the notifications of my latest videos.